राधे राधे मेरे दोस्तों, मैं सूरज चौधरी स्वागत करता हूं आपका इस आध्यात्म जगत में अपने देश के महान महान संतों, महान देवों, महान ईश्वरों के अवतारों की इस कड़ी में और उनके उपदेशों और शास्त्रों में उनके वर्णन की व्याख्या में। दोस्तों, एक ऐसे ही वर्तमान में बहुत ज़्यादा उनकी कृपा, उनकी दया और उनका आशीर्वाद पूरे भारतवर्ष में क्या संसार में जगमगा रहा है, जिनको हम बाबा खाटू श्याम के नाम से जानते हैं। उन पर आज थोड़ा सा उनका इतिहास, थोड़ा सा उनका, उनकी शक्तियों की चर्चा, उनकी माता, उनके पिता क्या है, उनकी इतिहास क्या है, उनको ये शक्तियाँ कैसे मिली जिनसे आज संसार सुख पा रहा है, जिनसे आज युवाओं को सफलता मिल रही है, जिनके आशीर्वाद को लेकर आज हर व्यक्ति के अंदर इच्छा है कि वो बाबा खाटू श्याम के दर्शन करने जाए और वहाँ से जो कहा जाता है कि खाली झोली कोई नहीं लौटता, उस कृपा को वो भी पाए। तो क्या है इतिहास? तो बाबा खाटू श्याम, बाबा खाटू श्याम, बाबा खाटू श्याम का नाम था बर्बरीक, बर्बरीक। इनका इतिहास है ये महाभारत काल में जब महाभारत का युद्ध हो रहा था, भगवान श्री कृष्ण अवतार लेकर आए, तो उस समय पांडवों का, पांडवों में जो दूसरे नंबर के भ्राता थे भीम, भीम के एक पुत्र हुआ था घटोत्कच। घटोत्कच की माता थी हिडम्बा। भीम और हिडम्बा का पुत्र घटोत्कच। अब घटोत्कच और एक मोरवी नाम की एक राक्षसी थी मोरवी। घटोत्कच और मोरवी का विवाह होता है और उनसे उत्पन्न होता है महाबली बर्बरीक। मोरवी भगवान कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त थी। घटोत्कच की माता हिडम्बा भगवान कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त थी। तो स्वाभाविक है कि जब माता-पिता किसी आदर्श की पूजा करते हैं, जब घर में किसी की आराधना होती है, तो बच्चों पर उनके संस्कारों का असर पड़ता ही है। तो ऐसे ही बर्बरीक पर ये प्रभाव पड़ा कि भगवान कृष्ण हैं कौन, और उसने भगवान कृष्ण की तपस्या की और भगवान कृष्ण की तपस्या करके उनसे युद्ध कला सीखी, उनको अपना गुरु बनाया। जब भगवान कृष्ण से युद्ध कला की शिक्षा पूर्ण हो गई तो बर्बरीक, जो कि वर्तमान में बाबा खाटू श्याम के नाम से जाने जाते हैं, उन्होंने फिर नवदुर्गा की पूजा की। नवदुर्गा की पूजा करके उन्हें माता नवदुर्गा के द्वारा तीन अमोघ बाण प्राप्त हुए और एक दिव्य धनुष प्राप्त हुआ। उनके तरकस में वो तीन ही बाण रहते थे।
और उनके पास कुछ नहीं था। और उन तीन बाणों में ऐसी शक्ति थी कि वो संसार भर में, तीनों लोकों में किसी से भी लड़ सकते थे। उन बाणों का संधान होने के बाद सामने कोई भी शक्ति हो, वो अपना कोई भी प्रभाव नहीं दिखाती थी। माँ दुर्गा के से बड़ी संसार में कोई शक्ति नहीं है। जब उन्होंने कोई आशीर्वाद दिया है तो स्वाभाविक है। तो भाई, अब महाभारत का युद्ध सामने खड़ा है। भगवान कृष्ण पांडवों के पक्ष में है, अर्थात धर्म के पक्ष में है। एक पक्ष में कौरव हैं जो अधर्म के पक्ष में है। अब माता हिडम्बा से आशीर्वाद लेकर बर्बरी की इच्छा प्रकट करता है कि माँ, मुझे भी इस महाभारत के युद्ध को देखना है। अब माँ आशीर्वाद दे देती है, लेकिन समस्या क्या थी? समस्या ये थी कि बर्बरीक ने अपने गुरु को, अपनी माता नवदुर्गा को, जिनसे उन्होंने तीन अमोघ बाण प्राप्त किए, एक वचन दिया था कि इन तीनों बाणों का प्रयोग वो उसी पक्ष में करेगा जिस पक्ष की हार हो रही होगी, जो पक्ष युद्ध में निर्बल पड़ रहा होगा। अब समस्या क्या हुई? समस्या ये हुई कि वहाँ ये संवाद नहीं हो पाया कि पक्ष अगर अधर्मी हुआ, पक्ष अगर अन्यायी हुआ जिसे हराया जा रहा है, तो अब नहीं हुई तो नहीं हुई। ये दुर्भाग्य कहिए बर्बरीक का या सौभाग्य कहिए बाबा खाटू श्याम का, कुछ भी कहिए। अब क्या हुआ, जब महाभारत के कुरुक्षेत्र के मैदान में बर्बरीक पहुंचे और भगवान कृष्ण को पता चला, जो कि जानते थे कि बर्बरीक के पास तीन शक्तियां हैं और ये जो ये इसका कर्तव्य है कि उस पक्ष में लड़ेगा जिस पक्ष में कमजोर होगा, जो पक्ष हारने वाला होगा। मान लेते हैं कि पांडवों, पांडवों ने अपने आप को कमजोर मान लिया कि उनके पास सात अक्षौहिणी सेना है और कौरवों के पास ग्यारह अक्षौहिणी सेना है। बर्बरीक पांडवों की ओर से लड़ा, लड़ने के बाद उन्होंने जैसे ही कौरवों को हराया, बर्बरीक पांडवों को छोड़कर कौरवों की तरफ चला जाएगा, कौरवों की तरफ से पांडवों को हराएगा, पांडव जैसे ही कमजोर होंगे कौरवों को छोड़कर पांडवों की ओर आ जाएगा। ऐसा क्रम चलता रहेगा और कुरुक्षेत्र के मैदान में बर्बरीक अकेले खड़े रह जाएंगे। तो युद्ध का परिणाम क्या निकला? कौन हारा कौन जीता, सब नष्ट हो गया, विनष्ट हो गया। अब भगवान कृष्ण को इस बात की थोड़ी सी चिंता हुई तो वो पांडवों को लेकर बर्बरीक से मिलने गए और कहा कि तुम यहाँ क्यों? कि मैं तो महाभारत का युद्ध देखने आया हूं, कि तुम्हारे वचन का क्या? कि हाँ मेरी मजबूरी है, मुझे उस सेना की ओर से लड़ना पड़ेगा जो कमजोर होगी। तो बोला युद्ध का परिणाम कैसे निकलेगा? तो बर्बरीक ने अपने गुरु भगवान कृष्ण से हाथ जोड़कर कहा कि भगवान, इस समस्या का समाधान तो आप ही निकाल सकते हैं, मैं तो मजबूर हूं। तो भगवान कृष्ण ने कहा कि तेरे पास तीन बाण हैं, उनका थोड़ा प्रैक्टिकल करके दिखा। तो सामने बरगद का वृक्ष था और कहा अपने तीनों बाणों से एक बार में इस वृक्षों के प्रत्येक पत्ते को नथ के दिखा, मृत्यु प्राप्त करा। बर्बरीक ने संधान किया और बरगद के पूरे वृक्षों पत्तों को एक बाण से ही भेद दिया। वो बाण क्या थे? पहले इंगित करते थे किस किस को मारना है। दूसरा बाण उन लोगों को जो है घायल करता था, एक तरीके से उनको एक विशेष चिन्ह देता था। तीसरे बाण से वो उन लोगों की मृत्यु करता था। या ऐसा था कि पहला बाण जिनकी रक्षा करनी है उन्हें इंगित करता था, दूसरा बाण जिन्हें मारना है उन्हें चिन्हित करता था, और तीसरा बाण जिन्हें मारना है उनकी मृत्यु करता था। तो भगवान कृष्ण ने उस बरगद के वृक्ष का एक पत्ता अपने पैर के नीचे रख लिया। अब बाण को प्रत्येक पत्ते को छेदना था, तो भगवान कृष्ण के पैर के पास चक्कर लगाने लगा। बर्बरीक ने कहा अपना वो हटाइए, पैर हटाइए, नहीं तो मेरा बाण आपके पैर को छेद देगा। भगवान कृष्ण ने नहीं हटाया और बाण उनके पैर में लग गया, थोड़ा सा घाव हो गया। बर्बरीक ने कहा कि मैं इस अपराध के लिए आपको, मैं इस अपराध के साथ नहीं जी सकता कि मेरे बाण मेरे ही गुरु को घायल कर दे, तो मुझे मृत्यु दंड दीजिए या मुझे दंड दीजिए, या मैं आपको कुछ देना चाहता हूं, आप मुझसे कुछ मांगिए। तो भगवान कृष्ण ने योजनाबद्ध मजबूरन बर्बरीक से उसका सिर मांग लिया। तभी से बर्बरीक ने एक क्षण की भी देरी नहीं की और अपना शीश काट के भगवान कृष्ण को दे दिया। तभी से उनका नाम शीश का दानी कहा जाता है। आज भी कहते हैं उस शीश के दानी की जय, महाबली की जय। यही कारण है। ये कथा आप सबने सुनी ही है दोस्तों। इसका एक राज भी है। तब से भगवान कृष्ण ने आशीर्वाद दिया, भाई देखो कोई अगर बलिदान देता है समाज हित में तो उसे पुरस्कार भी मिलता है समाज हित में। और बर्बरीक को पुरस्कार मिला और भगवान कृष्ण ने कहा कि आप कलयुग में मेरे नाम से, अर्थात भगवान कृष्ण का नाम श्याम थी, श्याम भी था, श्याम, मेरे नाम से जाने जाओगे और संसार तुम्हें खाटू श्याम कहेगा। और खाटू श्याम ही नहीं कहेगा, इस संसार में जो कलयुग में मेरे पास जितनी शक्तियां होंगी उन सबके तुम उत्तराधिकारी होंगे और तुम्हारे पास जो भी आएगा वो खाली हाथ नहीं जाएगा। और ऐसा हो भी रहा है, प्रैक्टिकल हो रहा है, इसमें कोई संदेह या दोहराई की बात नहीं है। लोगों के साथ जो हो रहा है तभी तो लोग इतना जा रहे हैं, इतना मान रहे हैं। ये कलयुगी और साइंस की दुनिया है, यहाँ अंधविश्वास नहीं चल रहा है। यहाँ लोगों के साथ जब हो रहा है तभी लोग मान्यता दे रहे हैं। तो दोस्तों एक इसका दर्शन ये भी है कि जिस प्रकार बर्बरीक का नाश हुआ, बर्बरीक का अंत हुआ, उन्हें अपना शीश दे देना पड़ा। जब किसी के पास इतनी शक्ति आ जाए कि वह शक्ति संतुलन की ही मर्यादा को तोड़ दे, वह शक्ति संतुलन की मर्यादा से ही ऊपर चला जाए, जो एक तरफा हो जाए, तो उसका नाश निश्चित है। ऐसा ही प्रथम विश्व युद्ध में हुआ, ऐसा ही द्वितीय विश्व युद्ध में हुआ, और ऐसा ही शायद अब कुछ देश हैं जो एक तरफा शक्ति संतुलन बनाना चाह रहे हैं। कुछ हमारे पड़ोसी देश हैं, कुछ दूर के देश हैं जो समुद्रों पार हैं। तो शायद और ऐसा ही आजकल हमारे चाचा ताऊओं में, हम आस पड़ोस में देखते हैं कि कुछ लोगों के पास इतनी शक्तियां हो जाती हैं कि वो अपने सामने किसी को कुछ नहीं समझते हैं। तो बर्बरीक से, बाबा खाटू श्याम से उन लोगों को ये सीखना चाहिए कि आपके पास बेशक संसार को जीत लेने की शक्ति हो, लेकिन आपका नाश का कारण आपकी शक्ति ही बन सकती है। इसलिए हमेशा धर्म का साथ दें, सत्य का साथ दें, जिससे आपका और समाज का भला हो। राधे राधे।